Hello Friends, आज हम बनाएंगे बहुत ही हेल्दी एंड टेस्टी crispy nasta, जो कि बहुत ही झटपट से ये बन जाता है और बच्चे हो या बड़े सबको ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं recipe को। अगर आपको हमारी video पसंद आए तो प्लीज़ video को लाइक कर देना। अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इधर recipe को बनाने के लिए इधर हमने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए थे, इनको लंबे लंबे पीसेस में इस तरीके से कट करके लच्छेदार ले लेना है। उसके बाद दो से तीन बार इसको मसल लेना है ताकि इसके लच्छे ना अलग-अलग हो जाएं। उसके बाद डालेंगे इसमें फ्रेश हरा धनिया बारीक कटा हुआ थोड़ा सा। उसके बाद डालेंगे भुने हुए जीरे का पाउडर एक चौथाई चम्मच, एक चौथाई चम्मच इसमें रेड चिली पाउडर डालेंगे। तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा रख सकते हो। उसके बाद डालेंगे इसमें चाट मसाला पाउडर एक चौथाई चम्मच। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देना है। नमक अभी नहीं डालेंगे, अगर डाल दोगे नमक तो प्याज में ना पानी निकलने लगता है, इसलिए बाद में नमक डालेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद इधर इसको रख देंगे साइड में, तब तक आगे की तैयारी कर लेते हैं। उसके बाद लेंगे दो बॉईल किए हुए मीडियम साइज़ के ठंडे आलू। उसके बाद लेना है मीडियम वाला ग्रेटर और इसे अच्छे से आलूओं को ग्रेट दोनों को कर लेना है। आप चाहो तो मैसर से भी मैश कर सकते हो, लेकिन गिल्टी वगैरह नहीं बचनी चाहिए, इसलिए अच्छे से मैश कर लेना है। उसके बाद दोनों आलूओं को ग्रेट कर लिया है। उसके बाद डालेंगे दो से तीन ग्रीन चिली बारीक कटी हुई, एक इंच अदरक ग्रेट की हुई डालेंगे इसमें। अदरक से बहुत ही ज़्यादा टेस्ट अच्छा आता है। उसके बाद फ्रेश हरा धनिया डालेंगे बारीक कटा हुआ और ब्लैक नमक डालेंगे, ब्लैक वाला जो साल्ट होता है वो। उसके बाद डालेंगे वाइट वाला नमक। टेस्ट अकॉर्डिंग आप नमक डालिएगा थोड़ा थोड़ा। उसके बाद भुने हुए जीरे का पाउडर डालेंगे एक चौथाई चम्मच इसमें, एक चौथाई चम्मच इसमें चाट मसाला पाउडर डालेंगे। काली मिर्च का पाउडर डालेंगे, ब्लैक पेपर थोड़ा सा इसमें, और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देना है। इधर चटपटी सी एकदम स्टफिंग बनकर रेडी हो जाती है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। स्टफिंग बनकर रेडी हो चुकी है, आप देख सकते हो। इसको रख देना है साइड में। उसके बाद जो हमने प्याज लिए थे उनको मसाले में मिक्स करके उसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, अभी डाल देना है, बाद में ही नमक डालिएगा नहीं तो ये पानी छोड़ने लगता है। नमक डाल के अच्छे से इसे मिक्स कर देना है। उसके बाद लेंगे इधर रोटी, हमने पहले से बना के रख ली थी, पांच रोटी बन-, चार से पांच रोटी बनी हुई पहले से ले ली है, पहले से बना के रख लेनी है आपको। अगर आपके लंच में बच गई है रोटी तो वो आप यूज यहाँ पे कर सकते हो। और रोटी हो ना ठंडी रोटी लेनी चाहिए, गर्म रोटी नहीं लेना। उसके बाद एक चकला लेना है, चकले पे एक रोटी रख देनी है और उसके ऊपर से हमें टोमेटो केचप लगानी है, थोड़ी सी लेनी है, इसे सारी रोटी में अच्छे से लग जानी चाहिए।
टोमेटो केचप लगाने के बाद अच्छे से उसके बाद जो हमने आलू का पेस्ट बनाया था उसको लेना है और इस तरीके से रोटी के ऊपर रखेंगे और आधी रोटी में फैलाना है, पूरी में नहीं फैलाना है। हाफ रोटी में इस तरीके से फैला देना, ना ज़्यादा मोटा फैलाना है ना ज़्यादा पतला। थिकनेस आप देख सकते हो इस तरीके से आपको फैलानी है। उसके बाद लेंगे थोड़ा सा पनीर और पनीर को ना हमें ग्रेट करके ऊपर से डाल देना है। अगर आपके पास चीज़ या पनीर है तो आप डालिएगा, अगर नहीं है तो आप ओनली आलू के पेस्ट से भी बना के इसे रेडी कर सकते हो। इधर हमने पनीर को अच्छे से ग्रेट कर लिया है। उसके बाद जो हमने प्याज का सैलेड बनाया था इसके ऊपर से इस तरीके से रख देना है। सैलेड रखने के बाद इसे फोल्ड कर देना है। आप देख सकते हो इस तरीके से फोल्ड करना है और हल्के हाथों से इसे दबा देना है ताकि ये अच्छे से चपक जाए। बहुत ही प्यारा सा नाश्ता बनकर रेडी हो चुका है। आप देख सकते हो बहुत ही झटपट से, और बचे हुए हैं उन्हें भी सेम इसी तरीके से हम बनाकर रेडी कर लेंगे। इधर हमने सारा नाश्ता बनाकर रेडी कर लिया है। अभी ले चलते हैं गैस की तरफ इन्हें। इधर हमने पैन ले लिया है और गैस को ऑन कर देना। एक चम्मच भरकर इसमें घी डालेंगे। घी से आप नाश्ता बनाइएगा तो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा। अगर आपके पास घी नहीं है तो आप ऑयल में भी बना सकते हो। उसके बाद नाश्ता को इसमें रख देना। जितना स्पेस होगा पैन में एक साथ उतने साथ साथ सेक लेना है। गैस को कर देना है मीडियम फ्लेम पे और इसे अच्छे से कलर चेंज होने तक सेकना है। अभी नाश्ता को हम पलट देंगे। बहुत ही प्यारा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है नाश्ते में। दोनों तरफ अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर आने तक नाश्ते को सेक लेना है। इधर हमारा बहुत ही प्यारा सा चटपटा सा नाश्ता बनकर रेडी हो चुका है और अभी इसे हम निकाल लेते हैं बाहर और जो बचे हुए हैं उन्हें भी सेम हम इसी तरीके से सेक कर रेडी कर लेंगे। इधर हमारा सारा नाश्ता हेल्दी एंड टेस्टी बनकर रेडी हो चुका है। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है ये नाश्ता और इसको पीस में इस तरीके से कट करके बच्चों को दीजिएगा तो उनको भी, आपको भी टिफ़िन में देने में आसानी हो जाएगी और बच्चों को भी खाने में आसानी हो जाएगी। इस नाश्ते को इस तरीके से आप सर्व करिएगा। अगर आपको हमारी थोड़ी सी भी recipe पसंद आई है तो प्लीज़ प्लीज़ हमारी video को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, देना bell icon को प्रेस कर लेना ताकि हर video का नोटिफिकेशन मिल सके। और फ्रेंड्स और फैमिली में video को शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये recipe कैसी लगी। Thank for watching. मिलते हैं आपको अगली video में।